एजास, के न के अपनी एक उनको जो एक रिलीफ मिलाए ना कि वो फिनाले तक पहुंच चुके हैं मज़ा लेद फुल मज़ा लेद घर के अदर अभी जितने भी कंट सेट हैą वह उस सारे के सारे स्टर्गल कर रहें कि किसी न किसी तरह वो फिनाले तक पहुंचे हमें देखने को मिला कि आज भी गर के अंदर एक जबर्दस्क होने वाला है। एक ओर घर से बेगर हो चुकत हैं। घर से बेगर हो चुके हैं और वहीं आज भी एक और घर से बेगर होने वाला है और यह जो घर से बेगर होंगे ना यह बिलकुल ही शौकिंग है यहां पर असा नहीं है कि कविता कौशिक के लिए घर में कोई गेम रखी गई है नहीं बिग वास कहते हैं कि भई डिसाइड कीजी कि किसने घर के अंदर लगातार रूल्स थोड़े हैं और कौन इस घर में रहना जो है इंपोर्टेंट फिल नहीं करता वैल कौन है सबका टारगेट एक ही रहती है वो है कविता कौशिक रूबीना अभिनव एजास जयास्मिन ये चारों तो कहिन कहिता क को टारगेट करनी वाले थैं सबको पता था लेकिन उसी बीच एक फायड भी हो जाती है जहां पर कविता कोशिक कहिना के गुस्दे में आकर कि मेरा न सबसे पहले किस ने उच्छाना कवीता को शुरू कर दिया है जो डिवास वाली बात रिवील की थी इन दोनों ने यानि कि रूबीन और अभिनम ने उसको सबसे पहले किस ने उच्छाना कवीता को आशिक ने जो यहाँ पर एजाज ने अपनी मॉलस्टेशन उन्हों ने जो बताया था कि बच्छ में में साथ ऐसा हुआ वो सबसे जादा किस ने उचला कवीता ने कवीता नीचे जितनी नीचे गिर सकती ना जितना गटर में गिर सकती है उतना गिरने की कोशिश कर रही है और आज अंदगी तुमने फेलाई है उसी को समेटने तुम पापीस आओगी क्योंकि कवीता हो जुकी है घर से बेगर तो बिग बस जो रूप देखना चाहते थे रूबीना का वो अब देखना शुरू हो चुगा है कहीना कि हमें अब लग रहा है कि यह बिग बॉस है धन्यवाद में यह बarna होगी पिएरू कतल का क tornadoपया हैга कि यह वोगना अबिशखनी टुमने धने दिखना हमें अजिदी गुगा है को रदेता है